नमस्कार, lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और बताऊंगा कि BNS में, भारतीय न्याय संहिता में कौन-कौन से सेक्शन कंपाउंडेबल यानी समझौता योग्य हो गए हैं। पहले उनमें कंपाउंडेबल होते थे, नहीं होते थे। तो मैं आपको बहुत क्विकली बताऊंगा इस वीडियो में कि IPC के कौन से सेक्शन अब BNS में कहाँ है और वो कंपाउंडेबल है या नहीं है। तो आइए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि BNS में जो सबसे पहले मैं आपको सेक्शन की बात करूंगा वो सेक्शन है एडल्ट्री। एडल्ट्री को लेकर के बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं और एडल्ट्री को लेकर के मैं आपको बताऊं कि ये ओमिटेड है, यानी कि पहले IPC के 497 में ये था, IPC का सेक्शन 497 था, BNS में ओमिटेड कर दिया गया है, जो सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के बाद से हुआ था, सबको मालूम हुआ। तो BNS में एडल्ट्री को अपराध नहीं माना गया है। दूसरा जो चीज है, दूसरा जो सेक्शन है, वो सेक्शन है assault on a women with the intention to outrage her modesty. किसी भी महिला को अगर आप उसके मोडेस्टी के खिलाफ जाके कुछ आप ऐसा करते हैं तो IPC का सेक्शन बहुत फेमस सेक्शन था तीन सौ चौवन, बहुत लोग जानते थे। ये BNS में 73 में आ गया है और ये कंपाउंडेबल ऑफेंस है। अगर ऐसा हो जाए, दोनों पार्टीज में समझौता हो जाए, तो फिर इसको कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है कोर्ट के माध्यम से। जो तीसरा सेक्शन है वो है सिंपल हर्ट। अगर आप किसी को हर्ट कर देते हैं, मार देते हैं, जिसमें बहुत गंभीर चोट ना लगे और साधारण चोट अगर लगता है जिसमें जान का कोई खतरा ना हो, पहले 319 IPC का सेक्शन डील करता था, अब BNS में 112 डील करता है, लेकिन ये भी कंपाउंडेबल ऑफेंस है, इसमें भी समझौता कोर्ट के माध्यम से कर सकती हैं दोनों पार्टीज। जो नेक्स्ट है वो है वॉलेंटरली कॉजिंग हर्ट। जानबूझ के आप किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए जानबूझ करके आप कुछ ऐसा कर रहे हो, जैसे एक तो मान लीजिए मैं छत पे हूं और आ, मैं मेरे हाथ में कोई सामान है, गलती से नीचे गिर गया और उसी वक्त कोई गुजर रहा था रास्ते से, उसको चोट लग जाए, तो इसमें मेरा कोई इंटेंशन नहीं था कि उसको चोट लगे। और एक ऐसा होता है कि मैंने जानबूझ करके कोई पत्थर मारा या बैलून मार, मार दिया या कुछ भी ऐसा चीज मारा जिससे उसको चोट ऐसी लग गई जो कहा जा सकता है कि वो गंभीर चोट के श्रेणी में आता है। तो ऐसे केस में पहले वो IPC में 323 में डील किया जाता था, अब ये 113 में BNS में आ गया है। इसमें भी कॉम्प्रोमाइज हो सकता है क्योंकि इसको भी नहीं माना माना जाता है कि इतना गंभीर है जिससे जान जा सके, तो ये इसको भी कंपाउंडेबल ऑफेंस माना गया है। नेक्स्ट है ये भी सेम जो वॉलेंटरली कॉजिंग ग्रेवियस हर्ट, अभी मैंने जो बोला वो ग्रेवियस हर्ट नहीं था, 324 IPC सेक्शन की जो मैं बात कर रहा था, अब मैं बात कर रहा हूं ग्रेवियस हर्ट के बारे में। अगर ग्रेवियस हर्ट हो जाए, अगर मान लीजिए कि किसी ने कुछ चला के मार दिया जानबूझ करके, आपका पैर कट जाए बहुत बुरी तरह से, हाथ कट जाए बुरी तरह से, तो इसको ग्रेवियस हर्ट माना, माना जाता है। 325 IPC सेक्शन में था और अब BNS में ये 115 में आ गया है। इसको भी कंपाउंडेबल रखा गया है, इसमें भी दोनों पार्टीज अगर चाहें तो समझौता कर सकती हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट सेक्शन जो है वो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है। क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट जो होता है कि आप आ, का इंटेंशन ही यही था कि आपको भरोसा तोड़ना है किसी का, तो इस केस में 406 IPC सेक्शन लगाया जाता था। अब ये 314 BNS में आ गया है, 314 का सेक्शन आ गया है। 314 में क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट जो है डील किया जाएगा, कंपाउंडेबल ऑफेंस है, इसके बारे में भी आपको पता ही होगा। अब नेक्स्ट मैं आपको बताऊं कि क्रिमिनल ट्रेसपास, क्रिमिनल ट्रेसपास क्या होता है कि आप जबरदस्ती किसी के घर में घुसने की कोशिश करते हैं, बिना अनुमति के किसी के प्रॉपर्टी या प्रीमाइसेस में घुसने की कोशिश करते हैं, तो उसको क्रिमिनल ट्रेसपास बोलते हैं। IPC के सेक्शन 447 में इसको आ, पहले रखा गया था, अब BNS में भारतीय न्याय संहिता में 327 में अब इसको शिफ्ट कर दिया गया है। अब 327 में है क्रिमिनल ट्रेसपास। नेक्स्ट जो है आपको बताऊं वो है क्रिमिनल इंटिमिडेशन, किसी को धमकाना, किसी को धमकी देना कि तुम्हें मार दूंगा, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ऐसी धमकी क्रिमिनल इंटिमिडेशन जिसको बोलते हैं। पहले ये 503 IPC सेक्शन में था, अब ये BNS के 349 में, तीन सौ उनचास में आ गया है। तो ये भी कंपाउंडेबल ऑफेंस है। इसमें मैं जितने सेक्शन बता रहा हूं ये सारे सेक्शन कंपाउंडेबल सेक्शन ही मैं बता रहा हूं। एक जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन के बारे में बात होती है, बहुत सारे लोग इसके बारे में डिस्कस करते हैं, जानते भी है कि IPC का सेक्शन 500, IPC का सेक्शन 500 डेफेमेशन यानी मानहानि को डील करता था। यानी कि अगर हम कुछ ऐसा लिख के बोल के किसी की मानहानि या उसकी प्रतिष्ठा को समाप्त करते हैं, तो अब ये BNS के IPC सेक्शन, BNS के सेक्शन 354 में आ गया है। 500 का सेक्शन 354 हो गया, कंपाउंडेबल ऑफेंस इसको भी बोला गया है कि इसमें भी समझौता हो सकता है। एक और सेक्शन है dishonest misappropriation of the property. अगर आपका ये इंटेंशन था कि आप डिसऑनेस्टली किसी प्रॉपर्टी को जो है मिस अप्रोप्रिएट तरीके से आप उसको हैंडल करें, तो पहले ये 403 IPC सेक्शन में था, अब ये BNS में 312 में आ गया। भारतीय न्याय संहिता का जो सेक्शन है वो 312 है। तो ये पूरा जो कुछ सेक्शन था वो मैंने आपको बताया, उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो जरूर इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.